भारतिय शिवास्तर का अंतरराश्ट्रिय लेवल पर भूचाल खरीदने के लिए पागल हुई दुनिया भारत ने रख़ दी मुहमांगी कीमत फिर भी दुनिया के 26 देश लगे लाइन में भारत को कोई भी कीमत देने को तैयार जी हाँ दोस्तों, भारतिय शिवास्त्र का इंटरनेशनल लेवल पर टांडव मच गया है और दुनिया के 26 देश इसको खरीदने के लिए पागल हो गए हैं हाला तो ये है कि भारतिय शिवास्त्र ने अमेरिका, रूस और चीन को भी तगड़ा जटका दे दिया है और जो देश इनसे हथियारों की खरीदारी किया करते थे, अब वहीं देश इन्हें लात मारते हुए भारतिय हथियार पर टूट पड़े हैं यानि कि एक तरफ जहां भारत को अपने शिवास्त्र की मुखमांगी कीमत मिल रही है, वहीं दूसरी तरफ इसने रूस अमेरिका और चीन के हथियारों का मटिया मेट कर दिया है हैरानी वाली बात तो ये है कि जिन देशों की भारत से नहीं बन रही है, यानि कि उनके भारत के साथ रिष्टे ठीक नहीं है वे भारत के इस मायावी हथियार को खरीदने के लिए उन देशों से संपर्क साध रहे हैं जिसके भारत से रिष्टे ठीक चल रहे हैं यानि कि वे चाहते हैं कि वो देश सबसे पहले इस हथियार को भारत से खरीद ले और उसके बाद इसको इन्हें डिलीवर कर दे यानि कि वे सामदाम, दंड और भेद की नीती अपनाते हुए किसी भी कीमत पर भारती ये शिवास्तर को हासिल कर लेना चाहते हैं क्योंकि उनको भारत के इस हथियार की असल ताकत पता चल चुकी है। ऐसे में सवाल उठता है कि भारत का ये शिवास्त्र आखिर है क्या और इसके पास ऐसी कौन सी मायावी ताकत मौजूद है कि आज 26 देश इसको खरीदने के लिए भारत के आगे नाक रगड रहे हैं। उसके लिए वीडियो को एक लाइक करते हुए कमेंट बॉक्स में भारतिय वज्यानिकों के लिए जय हिंद का एक प्यारा सा मैसेज जरूर टाइप कीजिएगा। क्योंकि ये आपके लिए सिर्फ दो सेकेंड का काम है। लेकिन इससे भारतिय वैज्ञानिकों को ऐसी मोटिवेशन हासिल होगी कि वे इससे भी खतरनाक हथियारों को डेवलप करेंगे और चीन अफ पाकिस्तान को उनकी नानी याद दिलाएंगे। जी हां दोस्तों हम भारत के जिस शिवास्तर की बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बलकि भारत का पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर है जिसने पूरी दुनिया को अपनी तकनीक से पागल कर दिया है और आज की स्थिती में दुनिया के 26 देश इसको खरीदने के लिए भ भारत का ये हथियार इंटरनेशनल लेवल पर इतना वारियरल कैसे हो गया तो दोस्तों बात कुछ ऐसी है कि भारत ने अपना ये मायावी हथियार सबसे पहले आर्मेनिया को दिया था और आर्मेनिया को जैसे ही ये हथियार प्राप्थ हुआ उसके सबसे बड़े दुश् इस हत्यार की कार्ट ढूंडने में लगा हुआ है यानि कि भारतिय शिवास्त्र ने अजरबैजान के हत्यारों को उसकी नानी याद दिला दी है और यहीं से भारत का पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लांचर इंटरनेशनल लेवल पर वायरल होने लगा और आज स्थिती ऐसी है कि दुनिया के 26 देश इसको खरीदने के लिए भारत पर तूट पड़े हैं दोस्तों आपको जानकर गर्व होगा कि भारत के इस हत्यार ने अब रूस और अमेरिका के हत्यार को भी पीछे छोड़ना स्टार्ट कर दिया है पिनाका रॉकेट सिस्टम को युद्ध के मैदान में पहुँचते ही अजरबैजान दहशत में आ चुका है और वो पागल हो गया है और इस हत्यार की काट के लिए पाकिस्तान, तुर्की और चीन की तरफ भाग रहा है लेकिन हैरानी वाली बात तो ये है कि चीन, पाकिस्तान और तुर्की के पास भी इस हत्यार का कोई तोड मौजूद नहीं है जिस वजह से वे अजरबैजान की कोई मदद नहीं कर पा रहे हैं और चारो देश भारती हत्यार के आगे घुटने टेकते हुए दिखाई दे रहे हैं और इसी वजह से कई अन्य देश भी भारत से इस हत्यार की डील करना चाहते हैं भारत आगे भी अर्मेनिया को 5000 पिना का यूनिट दे रहा है जो 40 से लेकर 70 किलोमीटर दूर तक दुश्मन के किसी भी ठिकाने को तबाह करने की ताकत रखता है और ये सिस्टम रूसी सिस्टम से भी बहुत आगे है और नई टेकनोलोजी से भी लैस है तो चलिए जानते हैं इस हत्यार की मायावी ताकत के बारे में दोस्तों पिनाका रॉकेट सिस्टम में 6 लॉंचर सिस्टम होते हैं यानि कि 6 मिसाइलें लगी होती हैं और उसके साथ लोडर वेहिकल भी होता है जो तेजी से रॉकेट को फिर से लोड करके उसे हमले के लिए तयार कर देता है इसके अलावा एक फायर कंट्रोल सिस्टम और मौसम की जानकारी देने वाला रडार भी होता है इसके असल ताकत की बात करें तो पिनाका रॉकेट को मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से छोड़ा जाता है पिनाका का लॉंचर केवल 44 सेकेंड्स में दुश्मन पर ताबर तोड बारहर रॉकेट दाग सकता है यानि कि हर 4 सेकेंड में पिनाका नाम की मौत दुश्मन का खात्मा करने के लिए दौड पड़ती है पिनाका MBRL सिस्टम को टाटरा वाहन पर बारहर रॉकेट ट्यूब के जरिये दागा जाता है इसकी स्पीड 57-150 किलोमीटर प्रति घंटा है यानि कि पिनाका एक सेकेंड में देड़ किलोमीटर से भी ज्यादा की रफतार से हमला करता है इस पर हाई एक्स्प्लोसिव, फ्रेग्मेंटेशन, क्लस्टर बम, एंटी पर्सनल, एंटी टैंक और बारूदी सुरंग उड़ाने वाले हतियार लगाए जा सकते हैं पिनाका सिस्टम की एक बैटरी में छे लॉंच वेहिकल के साथ ही लोडर सिस्टम, रडार और लिंक विद नेटवर्क सिस्टम और एक कमांड पोस्ट होती है पिनाका सिस्टम अत्याधुनिक नेविगेशन, नियंतरन और मार्ग दर्शन प्रणाली से लैस है भारतिय सैटलाइट सिस्टम की मदद से पिनाका सटीक निशाना लगाता है टेलिमेटरी रडार के जरिये निशाने को ट्रैक करने में सक्षम है यानि कि पिनाका का दुश्मन इससे भाग ही नहीं सकता ये इलेक्ट्रो एप्टिकल टार्गेटिंग सिस्टम से भी लैस है पिनाका यानि कि ये रॉकेट इलेक्ट्रोनिक डिवाइस को भी खोजने में सक्षम होता है पिनाका एक बार अगर अपने लक्ष की और बढ़ा तो फिर उसका नाम उनिशान मिटा कर ही रहता है इसको आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है इसकी खास बात ये है कि हर मौसम और परिस्थिती में इसका इस्तिमाल किया जा सकता है इसको लद्दाख और अरुनाचल प्रदेश से चलाना जितना आसान है उतना ही पाकिस्तान से सटे भारतिय सीमा पर भी पिनाका शिव के धनुष की तरह ही विधवनसक और अचूक है इसी क्षमता के कारण इसका नाम पिनाका रखा गया है एडवांस तकनीक से लैस ये लॉन्चर अपने दुश्मनों को संभलने का तनिक भी मौका नहीं देता सत्तावन सौ पचास किलोमीटर प्रतिघंटे की रफतार से दुश्मनों पर हमला करता है और हर चार सेकेंड में दुश्मनों पर रॉकेट बरसाने की क्षमता होती है पिनाका रॉकेट के ऊपर क्लस्टर बम, एंटी टैंक और बारूदी सुरंग उड़ाने वाले घातक हतियार लगाए जा सकते है पिनाका रॉकेट लॉन्चर को बेहद ही खतरनाक माना जाता है ये तीन वेरियंट में उपलब्ध है पिनाका मार्क 1 की मार्क क्षमता 45 किलोमीटर तक होती है वहीं पिनाका मार्क 2 वेरियंट की मार्क क्षमता 90 किलोमीटर तक है अगर बात करें इसके सबसे एडवांस वर्जन पिनाका मार्क 3 की तो पिनाका मार्क 3 की रेंज 300 किलोमीटर तक हो चुकी है यह एक Guided Rocket Variant है जो पलक जपकते ही दुश्मन पर काफी तेज और सटीक हमला करने में सक्षम है। इसके सिस्टम को कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है कि यह दुश्मनों के हमले का काफी तेजी से और सटीकता से जवाब दे सकता है। दोस्तों आर्मेनिया को सप्लाई होने के बाद इस रॉकेट सिस्टम की ताकत पूरी दुनिया में वाइरल हो चुकी है और आज दुनिया के 26 देश इसको खरीदना चाहते हैं। लेकिन आने वाले समय में ऐसा भी हो सकता है कि अमेरिका जैसा ताकतवर देश भी भारत से इस हथियार की मांग करें क्योंकि उसका जो हीमर्स रॉकेट सिस्टम है वो पिनाका के एडवांस वर्जन के आगे कुछ भी नहीं है। झाले से एड़िका जो हीमर्स वर्चेट से बासिते हैं।